यूपी की गाज़ेपूर में अखिले श्वादर ने पियम मोदी और योगी आदितिनाद पर बड़ा खमला बोला उन्होंने गटबंधन की कारेकर्टाओं को नसीहत दी कि सत्ता से चौकिदार को हटाना है चाय वाला बन करके आये थे हमारे लोगोंने भरोसा कर लिया मदद कर दी लेकिन अब तो पता लगया होगा पांस साल और दो साल में चाय का स्वाद कैसा था ये बात तो सब जानते हैं छेचरणों में लोग जान गए छेचरणों में जाने उसी की वज़े से सफाया हो रहा है अगर ये बात जानते हो तो बताओ चौकिदार की चौकी चीनोगे कैंने चीनोगे और केबल शौकीदार से काम नहीं चलेगा फेट कुर्सी और छीननी पड़ेगी बताओ गानन वर्गसा के लिए कहा कि ठोग दो हमारी पुलिस से कहा कि ठोग दो बताओ ये है कानू मर्गसा भाबा मुकिमेंदी जी की हमारी पुलिस भूल गई किसको ठोगना है कभी जंता को ठोग दिया और कभी जंता को मुखा मिला तो पुलिस को ठोग दिया बताओ ठोगा ठागी हुई के नहीं हुई और नजाने कितने नर्दोस रों की जान चली गई तो इसलिए केबल चौकीदार नहीं आपको ठोकीदार भी अटाना है राजिस्थान के अलवर गैंगरेप मामले पर बीजेपी और विपक्ष के बीच वार पलट वार तेज हो गया इस मामले में प्रधान मंत्री ने राजिस्थान सरकार को समर्थन दे रही बीएसपी पर सवाल खड़े किये जिसके बाद मायावती ने प्रधान मंत्री पर इस मामले का चुनावी फायदा उठाने का आरोप लगा दिया राजिस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भी कुछ इसी अंदाज में पीम पर निशाना साथा लेकिन बीजेपी ने मायावती के बयान को महिलाओं के सम्मान से जोड़ दिया बीजेपी की सहयोगी एलजेपी ने भी मायावती के बयान पर तीखे तेवर दिखाए एक तरफ में काउनिस का समर्थन करेगी और दूसरे तरफ में क्या करते हैं कि जो है घरियालू आंसू बहाने की कुछिस कर रही है प्रश्य मंगाल में भारती जनता पाती के अध्याक शमय शाह की रैली रद करने के बाद अब योगी आदितिनात की रैली को भी रद किया गया झाल झाल